आजकल इंडियन क्रिप्टो कम्युनिटी में बहुत पैनिक चल रहा है। Reason, vauld suspends withdrawals, trading and deposits. आप में से जितनों को नहीं पता, vauld एक सिंगापुर बेस्ड क्रिप्टो फर्म है जो कि काफी ह्यूज है इन साइज एंड इसने अपने सारे इंडियन ऑपरेशंस को रोक दिया है। इसका मतलब अब पैसे विड्रॉ करना या फिर क्रिप्टो को सेल करना is not possible on vauld. अब ये न्यूज़ इतनी बड़ी इसलिए है क्योंकि बहुत सारे इंडियन इन्फ्लुएंसर्स इन्वॉल्व थे इन प्रमोटिंग vauld. अब उन्हें तो नहीं पता था कि vauld क्या करने वाला है, क्या प्लान्स है उनके, बट India में बहुत अच्छी पकड़ बना ली थी vauld ने। 20% का टोटल AUM जो है इनका वो सिर्फ और सिर्फ India से आता था और 10 टू 15 मिलियन डॉलर्स का डेली ट्रांजैक्शन भी India से ही होता था। तो अभी तक एक्सचेंज ने कुछ भी स्पेसिफाई नहीं किया कि वो लोगों के पैसे कब वापस करने वाला है, बट उसने जिम्मेदार ठहराया है जो रिसेंट डंप आया है उसकी वजह से पूरे के पूरे मार्केट शट करना पड़ा उनको और India में ऑपरेशन स्टॉप करना पड़ा। अब vauld जैसे बहुत सारे क्रिप्टो एक्सचेंज वैलिड हैं India में, अभी अपना ऑपरेशंस कर रहे हैं, जैसे coindcx हो गया, जैसे ZebPay हो गया, जैसे WazirX हो गया, और भी छोटे बड़े 100 प्लस क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं जो India में फंक्शन कर रहे हैं एंड ये सब कुछ पॉसिबल है उनके साथ भी। तो आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। अब India में 30% का टैक्स स्लैब लगता है प्लस 1% का TDS लगता है। ऊपर से जो बेयर मार्केट चल रहा है उसकी वजह से क्रिप्टो एक्सचेंज को बहुत लॉसेस हो रहे हैं। उनके खुद के भी खर्चे हैं, जैसे टीम को संभालना या ऑफिस के खर्चे निकालना या फिर जो रेंट है, ये सब बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है एंड इसी टाइम पे वो सब अपना एक्सपेंसेस मैनेज करने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो बहुत सारे लोगों ने अपने पैसे लगा के रखे हैं ऐसे एक्सचेंजेस में, तो कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो my advice to you would be कि आपके जो भी जो क्रिप्टोज है ना उनको सेफली आप ट्रांसफ़र कर लीजिए, या तो आप कोई रिनाउंड इंटरनेशनल क्रिप्टो एक्सचेंज में ट्रांसफ़र कर दीजिए जैसे कि बाइनेंस हो गया, या फिर उनको सेफली ट्रांसफ़र कर दीजिए मेटामास्क में। ये भी बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है, मगर आपको करना ही पड़ेगा बिकॉज अब कुछ भी श्योरिटी नहीं है। जो चीज़ vauld के साथ हुई है वो coindcx के साथ भी हो सकता है, वो WazirX के साथ भी हो सकता है। So you have to be very careful and you have to be extra cautious. तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों को भेजें जो भी क्रिप्टो में you know डील करते हैं, जो भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करते हैं, सो दैट उनको पता रहे कि ये मूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ऐसा किसी भी एक्सचेंज के साथ हो सकता है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। So like, share and subscribe to this channel for more such information.